जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के। पेट्रॉन बनने का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन सकते हैं। और मेंबरशिप लेने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग से दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के मेंबर बन सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
The Houthis have made a humanitarian intervention in the Red Sea in an effort to bring the genocide in Gaza to an end. The Houthis have killed nobody while disrupt, disrupting shipping in the Red Sea, ships which are facilitating the Israeli genocide. The Israeli regime has killed over 23,000 civilians. Over 10,000 of them are children. So who did the US and the UK attack? No, they didn't attack the Israeli regime because they're supporting the genocide. They attacked the Houthis instead, killing at least six people. So Western powers are prepared to kill people to protect the movement of goods. But the same Western powers killed thousands with sanctions in Iran, in Syria, in Venezuela, preventing the movement of some goods. The Houthis are showing solidarity with the Palestinian people, just like South Africa did in The Hague. But sadly, the U- EU solidarity is with US empire and the Zionists. Shame on the EU.
दो दिन पहले यानी 20 जनवरी 2024 को इराक में अमेरिकी सैनिक ठिकाने अल असद एयरबेस पर एक बड़ा हमला हुआ है। तमाम रिपोर्ट्स के मुताबिक कई साल बाद ऐसा बड़ा हमला हुआ है। बीते दो दिनों में चीन के किरदार और बढ़ते इन्फ्लुएंस के कुछ एग्जाम्पल्स पर अगर नजर डालें तो सबसे पहले दिखता है कि फिलिस्तीन ने चीन को अपना सच्चा दोस्त बताया है, वहीं रूस ने चीन को अपना हमेशा के लिए दोस्त बताया है। तो चीन ने iran और पाकिस्तान के बीच का टेंशन, जो कि एक डिप्लोमेटिक कॉन्फ्लिक्ट ही नहीं बल्कि दूसरी तरफ बढ़ रही क्राइसिस था, उसको नॉर्मल टेम्परेचर पर ला दिया है। वहीं अमेरिका ने चीन से रेड सी क्राइसिस में कुछ दखल देने की रिक्वेस्ट करी है, पर चीन ने इससे साफ इनकार कर दिया है।
अब चीन ने अमेरिका को पैगाम भेजा है कि दुनिया का माहौल गर्म ना किया जाए, क्योंकि टेम्परेचर कंट्रोल से बाहर जा सकता है। दोस्तों, वेस्ट एशिया में टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। israel और हमास के बीच सीधे फौजी टकराव के तौर पर शुरू हुआ मामला अब रीजनल सिक्योरिटी क्राइसिस में बदल चुका है। Hezbollah, Kataib Hezbollah, Hashd al Shaabi, Houthis, Iran, Pakistan और अमेरिका सभी अब एक फैल रहे कॉन्फ्लिक्ट थिएटर का हिस्सा हैं, क्योंकि gaza पर israel की जंग, जिसमें 100 दिनों में चौबीस हजार से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं, बिना किसी नतीजे के जारी है। इस रीजन से रिलेटेड सिक्योरिटी क्राइसिस बढ़ती ही जा रही है। जब हमास के 7 अक्टूबर के सरहद पार हमले के बाद israel ने gaza पर अपनी जंग शुरू करी थी, तो ऐसा डर था कि जंग फिलिस्तीन के बाहर फैल सकती है। iran सपोर्टेड लेबनानी आर्म्ड ग्रुप हिजबुल्लाह ने फिलिस्तीनियों के साथ सॉलिडारिटी दिखाते हुए शेबा फार्म्स में इसराइली फोर्सेस पर रॉकेट दागे। दोस्तों, शेबा फार्म्स एक इसराइली कंट्रोल रीजन है जिस पर लेबनान अपना दावा करता है। खैर, तब से हिजबुल्लाह और israel के बीच कई बार गोलाबारी हुई है, लेकिन दोनों ही केयरफुल थे कि तनाव को फुल ब्लोन वॉर में ना बढ़ने दें। जहां अरब मुल्क israel की अंधाधुंध बमबारी से परेशान होकर israel पर दबाव बनाने के लिए डिप्लोमेटिक रास्ते पर अड़े रहे, वहीं iran सपोर्टेड मिलिशिया ने दूसरी जगहों पर नए मोर्चे खोल दिए हैं। यमन के मिलिशिया हुतीज ने फिलिस्तीनियों के साथ सॉलिडारिटी दिखाते हुए नवंबर से रेड सी में कमर्शियल वेसल्स पर हमला करना शुरू कर दिया था। हुतीज जो यमन के रेड सी कोस्टल एरिया समेत ज्यादातर हिस्से को कंट्रोल करते हैं, उन्होंने तब से दर्जनों जहाजों को निशाना बनाने के लिए सी डिनाइल टैक्टिक्स का इस्तेमाल किया है, जिससे कई शिपिंग दिग्गजों को रेड सी में अपना ऑपरेशन सस्पेंड करने के लिए मजबूर होना पड़ा। कुल मिलाकर israel और iran के बीच भी चौतरफा शैडो वॉर चल रही है। ताजा मामले में israel ने दमिश्क पर हमला किया, जिसमें iran के इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड यानी आईआरजीसी के सीरिया के स्पाई चीफ की मौत हो गई। दोस्तों, अमेरिका, जिसे कभी वेस्ट एशिया में जियोपॉलिटिकल आउटकम्स को शेप देने वाला माना जाता था, अब एक हेल्पलेस आगजनी करने वाला बनकर रह गया है। इस रीजन में अमेरिका की ताकत में गिरावट उसके सबसे खराब क्रिटिक्स की इमेजिनेशन से भी ज्यादा तेज है। इसी गिरावट का नतीजा है कि इराक ने पहले ही कहा था कि अमेरिकी सैनिकों को इराक से वापस जाना होगा। अब उस इलाके में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ते देख अमेरिका अपने सैनिकों की तादाद बढ़ाना चाहता है, लेकिन इराक ने इससे साफ मना कर दिया है। सीरिया और इराक में कुछ दिन पहले iran ने मोसाद और उसके एलीज के ठिकानों पर बड़े हमले करे थे। ये हमले लेबनान में ईरानी मिलिट्री ऑफिसर्स पर हुए israel के हमलों के रिस्पांस में हुए थे।
अब उन हमलों के जवाब में israel ने सीरिया में हमला किया है और दो दिन पहले यानी 20 जनवरी 2024 को इराक में अमेरिकी सैनिक ठिकाने पर बड़ा हमला हुआ है। तमाम रिपोर्ट्स के मुताबिक कई साल बाद ऐसा बड़ा हमला हुआ है। वहीं रूस ने सीरिया में हवाई निगरानी का अहम फैसला भी ले लिया है। दोस्तों, सीरिया में साल 2011 में सिविल वॉर छिड़ने के बाद से iran के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की बड़ी हस्तियां वहां मौजूद रही हैं। इनका काम राष्ट्रपति बशर अल असद के खिलाफ बड़े पैमाने पर खड़े हो चुके रिबेल्स यानी विद्रोहियों के खिलाफ बशर एडमिनिस्ट्रेशन की मदद करना। ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड्स यानी आईआरजीसी iran में एक बड़ी फौजी, सियासी और इकोनॉमिक पावर है। अब सीरिया की कैपिटल पर हवाई हमले में ईरानी सिक्योरिटी फोर्स के पांच सीनियर मेंबर्स के मारे जाने पर iran के राष्ट्रपति ने कहा है कि इसका जवाब दिया जाएगा। इब्राहिम रईसी ने इस हमले के लिए israel को जिम्मेदार ठहराया है। इस हमले में सीरियाई सिक्योरिटी फोर्सेस के भी कई मेंबर्स मारे गए हैं। israel ने अब तक इस मामले पर कोई बयान नहीं दिया है। कई सालों से israel सीरिया में iran से जुड़ी जगहों को निशाना बनाता आया है, लेकिन israel पर 7 अक्टूबर को हमास के हमले के बाद शुरू हुई israel gaza जंग के दौरान ऐसे हमलों में तेजी आई है। सैटरडे को यह हमला साउथ वेस्ट दमिश्क में माजे के नजदीक हुआ है। इस इलाके में एक फौजी हवाई अड्डे के साथ साथ दमिश्क का यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर, एम्बेसी और रेस्टोरेंट भी है। iran की न्यूज एजेंसी मेहर ने कहा है कि हमले में आईआरजीसी के सीरिया इंटेलिजेंस चीफ और उनके डेप्यूटी समेत दूसरे सैनिक मारे गए हैं। ब्रिटेन की गैर सरकारी organisation Syrian Observatory for Human Rights का कहना है कि इस हवाई हमले में 10 लोग मारे गए हैं, जिनमें रेवोल्यूशनरी गार्ड के नेता भी शामिल हैं। अरब न्यूज एजेंसी ने एक मिलिट्री सोर्स के हवाले से कहा है कि उन्होंने कुछ मिसाइल को रोकने में कामयाबी पाई थी, लेकिन एक रिहायशी इमारत पर बड़ा हमला हुआ है जिसमें कुछ आम लोग जख्मी हो गए हैं और कुछ मारे गए हैं। दरअसल israel पर 7 अक्टूबर के हमले के बाद से पूरे रीजन में काफी उठापटक चल रही है, जिसके चलते ये फिक्र जताई जा रही है कि रीजन में बड़े पैमाने पर वॉर छिड़ सकती है, जो खास तौर से एक दूसरे के कट्टर दुश्मन israel और iran के बीच हो सकती है। इस दौरान कई वारदातें भी हो चुकी हैं। israel फिलिस्तीनी ऑर्गेनाइजेशन हमास को निशाना बना रहा है, जिसका सपोर्ट iran करता है। पिछले कुछ वक्त से ये iran सपोर्टेड हिजबुल्लाह की तरफ जाने वाली हथियारों की सप्लाई और उससे जुड़े लोगों पर सरहद पर सीरिया में हमले कर रहा है।
israel लेबनान में भी हिजबुल्लाह पर बमबारी कर रहा है। इराक और सीरिया में ईरान सपोर्टेड ग्रुप्स भी इस रीजन में अमेरिकी फौज को निशाना बना रहे हैं। वहीं अमेरिका और यूके ने यमन में ईरान सपोर्टेड हूतीज पर हमला किया है। इसके बावजूद हूती लगातार रेड सी में जहाजों पर पिछले कुछ वक्त से अमेरिका की तमाम बयानबाजी के बावजूद भी हमला कर रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान ने पाकिस्तान, सीरिया और इराकी कुर्दिस्तान में कई ठिकानों पर हमला किया है। वहीं तुर्की ने भी कुर्दिस्तान पर बमबारी करी है, जबकि जॉर्डन ने सीरिया के साथ अपनी सरहद पर ड्रग तस्करों पर हमला किया है, जबकि अमेरिका अभी भी सीरिया में आईएसआईएस पर हमला कर रहा है। इसके अलावा वो वहां और इराक में ईरान के प्रॉक्सियों के तरफ से करे जा रहे ड्रोन हमलों से भी लड़ रहा है। इन सब हमलों में एक बात कॉमन है और वो ये है कि हर किसी का कहना है कि वो ऐसा सेल्फ डिफेंस के लिए कर रहे हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के। दोनों का ही लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग-अलग डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन सकते हैं या फिर अपने इस चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर यानी एक्स पर, हमारे फेसबुक पेज पर, हमारे इंस्टाग्राम पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।